Hello students, NCERT maths class ninth में आप सभी का स्वागत है। आज हम प्रश्नावली 2.1 में प्रश्न क्रमांक 2 हल करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है, निम्नलिखित में से प्रत्येक में x वर्ग का गुणांक लिखिए। तो हमें यहाँ पे चार प्रश्न दिए गए हैं और सभी में हमें x वर्ग का गुणांक लिखना है। तो सबसे पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि ये जो गुणांक है ये क्या कहलाता है और कैसे हम किसी भी जो चर राशि है उसका गुणांक निकालते हैं। तो आइए सबसे पहले हम गुणांक को समझते हैं। तो गुणांक समझने के लिए हम कोई भी यहाँ पे बहुपद लेंगे, जैसे कि तीन एक्स वर्ग प्लस दो एक्स प्लस चार। अब यहाँ पे यदि हमसे पूछा जाए, पहले मैं डायरेक्ट आपको बताता हूँ फिर इसका रीजन बताता हूँ। अगर आपसे डायरेक्ट पूछा जाए कि x वर्ग का गुणांक कितना है, तो x वर्ग के साथ में क्या है, तीन है, तो x वर्ग का गुणांक कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो यदि आपसे x वर्ग का गुणांक पूछा जाए, किसका गुणांक पूछा जाए, x वर्ग का गुणांक, तो वो कितना होगा, तो x वर्ग का गुणांक होगा तीन। लेकिन यदि आपसे x, यहाँ पे x वर्ग है और x भी तो है, तो अगर आपसे x का गुणांक पूछा जाए तो कितना होगा, दो। x का गुणांक कितना होगा, तो x का गुणांक दो होगा। तो इस तरीके से हम गुणांक निकालते हैं। तो गुणांक का मतलब क्या होता है, जैसे x वर्ग का पूछा तो x वर्ग के साथ में जो गुणा में अंक लिखा है वही तो गुणांक कहलाता है। गुणांक का मतलब है किसी भी चर राशि, आपको केवल चर राशि देखना है। जैसे x वर्ग हो गया, x हो गया, ये चर राशियां हैं ना, इनके मान बदलते रहते हैं। तो उसके साथ में गुणा में जो अंक लिखा रहता है उसे ही हम गुणांक कहते हैं। जैसे दूसरा समीकरण है तीन बाई वर्ग प्लस चार, यहाँ पे एक बहुपद दिया गया है तीन बाई वर्ग प्लस चार। अब इसमें आपसे बाई वर्ग का गुणांक पूछा जाए तो आप क्या जवाब दोगे, तो बाई वर्ग का गुणांक कितना है, तीन है। जैसे यहाँ पे लेकिन x वर्ग का नहीं पूछा जाएगा, यहाँ पे बाई वर्ग का पूछा जाएगा। जैसे नॉर्मल एग्जाम्पल आपको एक समीकरण दिया गया है तीन टी प्लस छः, और आपसे इस समीकरण में t का गुणांक पूछा जाए तो t का गुणांक कितना होगा, तीन, क्योंकि t के गुणा में कौन सा अंक है, तीन है, तो t का गुणांक कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। लेकिन यदि इसी बहुपद में आपसे t वर्ग का गुणांक पूछा जाए तो आप क्या जवाब दोगे, इसमें क्या t वर्ग है क्या कहीं, आंसर है नहीं, t वर्ग नहीं है, इसलिए t वर्ग का गुणांक कितना होगा, जीरो होगा। तो गुणांक किसी का भी हो सकता है।
या किसी का भी पूछा जा सकता है। जैसे आपसे x का गुणांक पूछा जा सकता है, x वर्ग का गुणांक पूछा जा सकता है, y का गुणांक पूछा जा सकता है या फिर y वर्ग का गुणांक पूछा जा सकता है। आइए यहाँ पे हम एक दो एग्जाम्पल और करते हैं और इसके बाद आपका गुणांक जो है क्लियर हो जाएगा। जैसे यहाँ पर चार बहुपद लिखे हुए हैं। अब पहले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। इसमें आपसे यदि x वर्ग का गुणांक पूछा जाए तो क्या जवाब होगा, क्या आप बता सकते हैं x वर्ग का गुणांक कितना होगा? तो इसका सही आंसर है x वर्ग का गुणांक होगा तीन। पहले क्वेश्चन में x वर्ग के साथ गुणा में क्या लिखा है, तीन, तो x वर्ग का गुणांक कितना हो जाएगा, तीन। लेकिन इसी पहले क्वेश्चन में आपसे x का गुणांक पूछा जाए, किसका गुणांक पूछा जाए, x का, तो x क्या इसमें है? आंसर है नहीं, ये तो x वर्ग है और फिर ये अचर पद लिखा है, लेकिन यहाँ पे x तो है ही नहीं, तो x का गुणांक कितना होगा, जीरो होगा। क्यों होगा? क्योंकि हम इसी को आगे बढ़ा के लिख सकते हैं जीरो इंटू एक्स, तो x का गुणांक कितना होगा, जीरो। तो इस तरीके से, क्योंकि इसका मतलब जीरो ही होता है, जीरो का गुणा x में करोगे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा, इसलिए हम इस तरीके से लिख सकते हैं। या फिर आप दूसरे तरीके से ये समझिए, जो जिसका गुणांक पूछा गया है और अगर वही इस बहुपद में नहीं है तो उसका गुणांक कितना लिखना है आपको, जीरो लिखना है। जैसे दूसरे क्वेश्चन पर आइए, अगर हम दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो इसमें आपसे z वर्ग का गुणांक पूछा जाए तो कितना होगा, z वर्ग का गुणांक चार होगा और z का गुणांक कितना होगा, छः होगा। यहाँ पे देखिए, अगर हम तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो इसमें y वर्ग का गुणांक कितना है, नौ है, और t वर्ग का, अगर इसकी बात करें तो t वर्ग का गुणांक कितना है, आठ है, और t का गुणांक कितना है, नौ है। लेकिन अगर इसमें t घन का गुणांक पूछ लिया जाए, t घन का, तो वो कितना होगा, जीरो होगा, क्योंकि इसमें t घन है नहीं। जैसे इस क्वेश्चन में y का गुणांक पूछ लिया जाए तो y का गुणांक तो y तो है नहीं इसमें सिंगल y, तो y का गुणांक कितना होगा, जीरो होगा। तो इस तरीके से गुणांक निकालना काफ़ी आसान है। उम्मीद है कि आप लोगों को गुणांक समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम एक्सरसाइज करते हैं जो हमें अपनी बुक में दी गई है, आप इसे आसानी से कर पाएंगे। तो पहले ही क्वेश्चन में हमें बता दिया गया है कि हमें x वर्ग का गुणांक लिखना है, चाहे कोई भी समीकरण हो, हमें केवल x वर्ग का ही गुणांक लिखना है। चलिए पहले क्वेश्चन में अब आपको ही बताना है, क्योंकि मेरा काम तो हो गया है समझाने का, अब आपका काम है x वर्ग का गुणांक बताइए। तो यहाँ पे x वर्ग, अब यहाँ पे एक बात याद रखना है कि x वर्ग के ये प्लस लिखा है और उसके बाद दो लिखा है, तो यहाँ पे कुछ बच्चे ये गलती कर सकते हैं कि x वर्ग का गुणांक हो सकता है कि वो दो बता दें, क्योंकि x वर्ग के यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है, लेकिन ध्यान रखना है ये तो प्लस में लिखा है दो, लेकिन गुणांक का मतलब क्या होता है? गुणा में। लेकिन एक्स वर्ग के गुणा में तो कुछ भी नहीं लिखा है, जब कुछ भी नहीं लिखा है तो एक माना जाता है ना। तो एक्स वर्ग के बिल्कुल पास में गुणा में क्या होगा? यहाँ पे एक होगा। जब कुछ भी ना लिखा हो तो एक माना जाता है। तो एक्स वर्ग तो है, इस पूरे बहुपद में एक्स वर्ग तो है, इसलिए गुणांक तो होगा, लेकिन एक्स वर्ग एक ही है, इसलिए एक्स वर्ग का गुणांक कितना होगा? एक। तो हम यहाँ पे लिख देंगे एक्स वर्ग का गुणांक एक है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरे क्वेश्चन में आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है और एक्स वर्ग का गुणांक बताना है। चलिए बताइए एक्स वर्ग का गुणांक कितना है? तो एक्स वर्ग क्या इसमें है? आंसर है हाँ, एक्स वर्ग तो है, लेकिन एक्स वर्ग के आगे गुणा में क्या लिखा है? तो यहाँ पे फिर कुछ नहीं लिखा है, तो यहाँ पे कितना माना जाएगा? एक माना जाएगा। तो एक्स वर्ग का गुणांक होगा एक, तो यहाँ पे है, लेकिन ये माइनस भी है तो माइनस अब साथ में लिखेंगे। यहाँ पे प्लस था तो प्लस लिखना नहीं होता है क्योंकि प्लस का तो माना जाता है, लेकिन माइनस है तो माइनस तो लिखना पड़ेगा, इसलिए एक्स वर्ग का जो गुणांक होगा वो कितना होगा बताइए? एक्स वर्ग का गुणांक माइनस वन। चलिए इसमें बताना है अब तीसरे क्वेश्चन में। चलिए तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है, इसमें आपको एक्स वर्ग का गुणांक बताना है। एक्स वर्ग के गुणा में कितना लिखा है? सीधा ये पूरा पाई बटे दो, तो एक्स वर्ग का गुणांक कितना हो जाएगा? पाई बटे दो। तो ये हो गया इस तरीके से। अब चौथे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चौथे क्वेश्चन में under root two into x minus one, तो इसमें हमसे पूछा गया है एक्स वर्ग का गुणांक। बताइए क्या इसमें एक्स वर्ग है कहीं? तो आंसर है नहीं, एक्स वर्ग तो है ही नहीं। तो एक्स वर्ग का गुणांक कितना होगा? तो एक्स वर्ग का गुणांक जीरो हो जाएगा, क्योंकि इसमें एक्स वर्ग तो है ही नहीं, इसलिए एक्स वर्ग का गुणांक कितना होगा? जीरो। एक्स वर्ग होता अगर तो भले ही सिंगल होता तो उसका गुणांक एक हो जाता, जैसे कि हमारे पिछले क्वेश्चन में था, लेकिन यहाँ पे तो एक्स वर्ग है ही नहीं, तो एक्स वर्ग का गुणांक कितना होगा? जीरो। तो इस तरीके से प्रश्न क्रमांक दूसरा आसानी से आप कर लेंगे। उम्मीद है कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.